साथियों नमस्कार साथियों आज हम बात करेंगे कोलियस की कोलियस जो है वो अपने फोलियज के कारण बहुत सुन्दर लगता है वो फोलों के लिए नहीं उसको जो उगाय जाता है उसकी पत्यों के लिए ही उगाय जाता है कोलियस रंग बिरंगी और सुन्दर पत्यों वाला पोदा है देख रहे हैं आप जो सामने हरा भरा रहता है यह साल बर ऐसे ही कोलियस की एक दरजन से जद्धा विराइटीज है और मेरे पास इस समय जो सामने देख रहे हैं आप छे परजातियां है कोलियस की और पड़ी सुन्दर सुन्दर प्यारी हैं और ये गमलों में बहुत ही मेरे टेरेस गारें में बहुत ही अच्छी चल रही है तो ये क्योंकि इसकी सुन्दर ता देखके मैंने सुचा आज इन ही के ओपर एक वीडियो बनाया जाए तो इनकी पत्या अलग अलग रंगों में होती है इनका पत्यों का पैटर्न अलग होता है साइज अलग होता है और ये जो एक ना लो मेंटिनेंस वाला पोदा है जिसे ब अहां तक इसकी मिट्टी की बात है अगर आपकी मिट्टी फर्टाइल है तो किसी चीज़ की ऑर मिलाने की ज़रूरत नहीं है कोई किसी को तोदा बहुत अच्छा चलता है बस ये ध्यान रखना है कि इसकी मिट्टी वैल ड्रेनो उसमें पानी ना रुके तो पानी ना रुके इसके लिए कमले में क्या करना होता है हमें 25% हम कोको पीट या बालू मिला देनी चाहिए इससे गमले में और गमले के नीचे छेद होना च जाए और महिने में एक बार अगर आधा चमच एनपी के खाद पानी में मिला कर डाल दें तो ये बहुत ही चलता है एनपी के हमारा बैलेंस फरटिलाइजर होता है तीन नो पो सकता तो उसमें होते हैं एन पी और के तो उसकी आधा चमच गमले में डाल दें तो बहुत ही ब लगता है इसमें इसमें जो हमने क्या हुआ एक प्लांट के एक डाली ऐसी तूट गी और वह दूसरे गंबर लगा दी तो देख रहें जो यह पोधा अध्यर सामने यह ऐसी हुगा है हमारा दूसरे की कटिंग लगा दी ती दो तरीके इसे बीज से भी लगा देते हैं और कलम काट के भी इसको लगा सकते हैं फूल के बीज को बोकर नया पोधा तयार करना बहुत आसान है तो चलिए क्या कर तक कैसे कैसे लगाते हैं देखिए दो पोधी देखने एक छोटे वाला है यह इसी की कलम से लगाया हुआ है और यह देखिए कितनी सुंदर इनकी रंग की पतियां होती हैं तो 5-6 इंच लंबी आप इसकी कलम ले लिजे इसकी टहनी काट लिजे और निच्चे की पती तोड़ दीजिए बस उपर की तरफ दो पतियां रहने दीजेगा बाकी तोड़ दीजेगा और कॉलियस की कटिंग की जो किसी अगर आपके पास रोटिंग कं आपने हमें क्योंके फूल तो लेना ही नहीं है बीज हमें इससे लेना नहीं है तो हमें इसकी जो फ्लावरिंग वाली जो डाली है उसको काट देना चाहिए जिसमें बीज लगने की संभाव ना है उसको काट देना चाहिए उससे पतियां ग्रोथ नहीं करती तो इस तरह इ कि एक कटिंग ले लेते हैं और किसी रूटिंग दुबो लेते हैं अगर रूटिंग नहीं दो एक लीटर पाणे में दो तीन चम्मच सीरका या एपसम साल्ट मिलाकर जो रखा हुआ उसको कलम को इसमें दुबो दो और उसमें से निकालकर पानी च्छड़क चान वाली जगे पर रख दे एक दो हगते में नहीं जड़े निकलनी शुरू हो जाते हैं यह बहुत ज्यादा मुस्किल नहीं यह चोटा सा पोदा जो देख रहें ना यह हमने अभी लगाया यह भी बड़ा हो जाएगा तो बड़ा सुन्दर लगेगा तो यह तो हम ऐसी हमारे के बराबर में हैं तो कि sapatgamilamba कि हमरी छ्य वराइटीज है छे अलंग अलंग वराइटी हैं और बहुत ही सुन्दर चल रहें बीज से अगर बहना है तो हम जैसी मिट्टी मेंने कि को में तयार कर लेंगे ओर उस मिट्टी में हम बीज बीज को छिड़क देंगे बीज को फेला देंगे और हलकी सी मिटी उसके उपर आ जाए इसमें नमी बनाए रखेंगे थोड़ा थोड़ा पानी देखते रहेंगे हमारी गमले में यह कोलियस बहुत ही सुन्दर लगता है यह देख रहें न यह दरसे मेरे उसका तो पत्ति इस ग्रोध कर जाएगा बहुत बड़ा पत्त हो जाएगा और बड़ा सुन्दर लगेगा इसमें जैसे मैंने बताया गानी पत्तियां लाने के लिए सब बुसी बनाने के लिए इसकी पिंचिंग जो गुरोध करती है ज्यादा एक तो वह डाली जिन पर फूल आ रहा है बीज सब्किन बनने वाला उसकी पिंचिंग कर दीजिए. और इसके लिए कम से कम छे से ऑट हिंच का जब बोध हो जाए तो उसके बाद ही करना चाहिए पिंचिंग. पोध की टिप को टोड़ देते हैं उसको पिंचिंग कर देते हैं। ज़्ज़ादा बढ़वार कर रहा है ज् इसकी पतिया ना जो सुन्दर लगती है पतियां ही सुन्दर लगती उनका रंग खराब होने लगता है यह आम तोर पर जो पुदा है इसका कुली इसका छे से 6 इंच से धाई फिट तक तीन फिट तक बढ़ जाता है यह पोदा सालों साल चलता है लेकिन और फूल में छोट-छोट फूल भी निकलते हैं जैसे मैंने बदा जिनको मैंने तोड़ दिया था तो फूल तोड़ने से जो फूलों में एनर्जी जाती वो अपनी पतियों में नमी मेंटेंड करने के लिए मलचिं कर सकते कुछ पहला सकते नीच है तो उससे सुंदर बी पंध बाडिया उनको फैला गुम्या करने की चनिन कीचरा में टेखने कंद। जाल देते तो फ़िए संघ्थो लगता है तो यह एक कुछ वाले के वह करेंदी आ, लेकिन में नहीं चाहिए हमें इसकी पत्तियां चाहिए क्योंकि इसकी पत्तियां बड़ी सुन्दर लगती है देखें मेरे गार्डन का एक प्यारा सा व्यू बीच में कोलीज रखा है तो कैसा लगा ये वीडियो थैंक यू नमस्कार दोस्तार दोस्ते